हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने यूट्यूब चैनल digital devbhoomi में स्वागत है। दोस्तों कैसे हो सभी लोग? आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों यदि आप होम गार्ड में भर्ती होना चाहते हैं और पिथौरागढ़ और चमोली जनपद के निवासी हैं तो आवेदन पत्र किस तरह से भरना है, किस प्रकार से भरना है, इस बारे में आपको मैं पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो स्टेप टू स्टेप जानकारी देखिएगा इस वीडियो में। इसी तरह से आपको फिलअप करना है इस फॉर्म को। तो फ्रेंड्स आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करना। जब भी मेरी नई वीडियो आएगी आपको तुरंत ही नोटिफिकेशन मिल जाएगा। साथ ही वीडियो में लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करिएगा दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि यहाँ पे आवेदन पत्र का प्रारूप दिया गया है, उत्तराखंड होमगार्ड पिथौरागढ़ में होमगार्ड स्वयंसेवक पद पर चयन हेतु। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे चमोली हो सकता है, मैंने यहाँ पे पिथौरागढ़ ही लिया है। चमोली के लिए भी यही फॉर्म होगा आवेदन पत्र, और इसी तरह से आपको फिल करना होगा। सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा अनुक्रमांक जो है, ये तो केवल कार्यालय द्वारा ही भरा जाएगा दोस्तों, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना, कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगा भर्ती केंद्र का नाम, तो भर्ती केंद्र का नाम भी कार्यालय द्वारा ही भरा जाएगा। उसके बाद आपको अभ्यर्थी का नाम यहाँ पर लिख देना है। जैसे कि यहाँ पर मैं लिख देता हूँ रोहित सिंह है कोई पर्सन, तो रोहित सिंह यहाँ पर आप नाम लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे अंग्रेजी में यहाँ पे नाम लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद आपको यह करना है, पिता का नाम यहाँ पे लिख देना है। पिता का नाम यहाँ पे आप लिख दोगे। उसके बाद जैसे कि राम सिंह हो गया, हिंदी में आप लिख दीजिएगा क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी उससे। उसके बाद यहाँ पे आपको एक हाल ही में खींची गई पासपोर्ट साइज फ़ोटो को यहाँ पे स्टिक कर लेना है, नहीं चिपका लेना है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे लिखोगे प्लाटून का नाम जिसके लिए अभ्यर्थी आवेदन कर रहा है। जी हाँ दोस्तों, प्लाटून का नाम आपको लिख देना है। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सालदे प्लाटून का नाम है। और इसी तरह से आप प्लेस का नाम देख सकते हैं, कौन सा प्लाटून है वो वाले यहाँ पे आप नाम लिख सकते हैं। उसी प्रकार से यहाँ पे स्थायी पता, आपका पता क्या है, सबसे पहले आप गाँव का नाम लिखिए, यहाँ पे गाँव का नाम मेंशन करें। उसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस, फिर ब्लॉक, उसके बाद तहसील, इस तरह से आपको यहाँ पे भरना है। और उसके बाद जिला और उसके बाद पिन कोड पूरा डालना है। और इस तरह से आपको पत्र व्यवहार का पता भी ऐसे ही डालना है, सेम आपको कॉपी कर देनी है, दोनों आपका पता सेम करना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे जन्म तिथि अंकित करनी है। सबसे पहले यहाँ पे आप अंकों में लिखिएगा, जैसे कि आपका तेरह चार अट्ठानवे है तो यहाँ पर आप लिखेंगे तेरह चार उन्नीस सौ अट्ठानवे लिख देंगे, ठीक है, उन्नीस सौ अट्ठानवे।
उन्नीस सौ अट्ठानवे इस तरह से लिख देंगे और यहाँ पे आप लिख देंगे तेरह चार उन्नीस सौ अट्ठानवे। ठीक है दोस्तों, इस तरह से आप जन्मतिथि को मेंशन कर दें। उसके बाद आपको यहाँ पे वर्ष लिखने हैं, माह लिखने हैं और यहाँ पे दिन लिखना है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लिख देंगे तेरह वर्ष लिखेंगे पहले, वर्ष में उन्नीस सौ अट्ठानवे आएगा। उसके बाद माह में आप लिखेंगे जो आपका माह है चार, उसके बाद यहाँ पर आप डेट लिख देंगे तेरह चार अट्ठानवे, इस तरह से ये बन जाएगा। तो इस तरह से आपको यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर नागरिकता में इंडिया लिखना है और यहाँ पे आप धर्म जो है आपका वो क्या है, हिंदू है। उसके बाद जाति में आप यहाँ पे लिख सकते हैं, यदि सामान्य वर्ग में आता है तो सामान्य लिख दें, या फिर अभी S C S T category से बिलोंग करते हैं या ओबीसी कैटेगरी के से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पे मेंशन कर दें जो भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है शैक्षणिक योग्यता के बारे में। सबसे पहले परीक्षा का नाम, बोर्ड का नाम और विषय, और यहाँ पे उत्तीर्ण करने का वर्ष जो है और प्राप्त श्रेणी। ठीक है, जैसे कि आपने यहाँ पे पाँचवीं पास करी है या फिर आठवीं पास करी है उसको यहाँ पे मेंशन कर दें। परीक्षा का नाम पाँचवीं पास लिख सकते हैं या फिर आठवीं पास लिख सकते हैं। यदि बारहवीं पास करें तो भी यहाँ पे दसवीं पास मेंशन करा सकते हैं। उसके बाद बारहवीं पास मेंशन करा सकते हैं। ये कंपलसरी नहीं है बट आपको कराना पड़ेगा फिर भी। यहाँ पर आप बोर्ड का नाम लिख सकते हैं, जैसे उत्तराखंड बोर्ड हो गया, उत्तराखंड बोर्ड आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप विषय का नाम, आपने कौन कौन से विषय लिए, जैसे हिंदी, अंग्रेजी, ये कॉमन विषय होते हैं और विषय भी आप लिखिएगा। और उत्तीर्ण वर्ष यहाँ पे जैसे कि इसने 2016 में करा किसी ने तो दसवीं पास, उसके बाद किसी ने 18 में किया बारहवीं पास, तो इस तरह से आप मेंशन कर दें। जैसे कि आपने यहाँ परसेंटेज प्राप्त करी sixty three percent, sixty eight percent, तो इस तरह से यहाँ पर आप डाल सकते हैं कितनी परसेंट आपने अचीव की हो। उसके बाद यहाँ पे आवेदक का व्यवसाय, आप जिस भी व्यवसाय में संलग्न है उस वाले व्यवसाय को आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। सामान्यतः जो पहाड़ी क्षेत्र में होता है वो कृषि होता है, तो यहाँ पर आप कृषि रख दें यदि आपका है तो। उसके बाद है शारीरिक माप अभ्यर्थी द्वारा न भरा जाए। जी हाँ दोस्तों, जो यहाँ पे दिया गया है शारीरिक माप का पूरा फॉर्मेट, ये सीने की माप है जिसमें फुलाए बिना फुलाए सेंटीमीटर में ये सारे जो भरे जाएंगे ये भरे जाएंगे कार्यालय के द्वारा। इसमें आपको किसी प्रकार की छेड़छाड़ नहीं करनी है। इतना समझ में आ गया दोस्तों। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, ग्यारहवें नंबर पे स्थायी स्थानीय दो व्यक्तियों का पता, नाम और पता जो अभ्यर्थी के संबंध में जानकारी रखते हों लेकिन उनके रिश्तेदार न हों और जो चाल चलन के बारे में जानकारी दे सकें। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपको उन दो पर्सन या उन व्यक्तियों के नाम लिख देने हैं जो आपके रिश्तेदार नहीं होने चाहिए। गांव के चल सकते हैं बट आपके रिश्तेदार नहीं होने चाहिए, इतना याद रखना है। यहाँ पे आपको नाम लिख देना है, उसके बाद उनका पता कहाँ पे है वो पता भी आप मेंशन कर दें। उसके बाद यहाँ पर दूरभाष नंबर यानी मोबाइल नंबर ऐड कर दें। साथ ही यहाँ पे दूसरे पर्सन का नाम भी लिखें, उसके बाद पता लिखें और उसके बाद दूरभाष नंबर यहाँ पर लिख दें। उसके बाद आपका अंतिम शैक्षणिक संस्थान का नाम पूछा जाएगा तथा शैक्षणिक संस्थान संस्था प्रधान का चरित्र सत्यापन पत्र जहां अभ्यर्थी ने अंतिम शिक्षा प्राप्त की हो संलग्न की जाए। तो आपको एक चरित्र प्रमाण पत्र बनवाना है प्रधान के द्वारा, ग्राम प्रधान के द्वारा। उसके बाद अंतिम शैक्षणिक संस्थान आपका जहां भी था वहां से आपको चरित्र प्रमाण पत्र लगाना है। इन दोनों चरित्र प्रमाण पत्र आपको लगाने हैं। उसके बाद तेरहवां में आपको लगाना है, यदि अभ्यर्थी निम्न में से किसी श्रेणी का हो तो उसे अंकित करें यानी टिक कर दें तथा उसका प्रमाण पत्र नत्थी करें। प्रमाण पत्र प्रमाण पत्र भी आपको लगाना है और टिक करना भी है और प्रमाण पत्र आपको संलग्न भी करना है इस डॉक्यूमेंट या आवेदन पत्र भरते समय या इसे जमा करते समय। आवेदन पत्र न लगाने की दशा में अभ्यर्थी को वर्णित श्रेणी का लाभ नहीं मिला जाएगा या नहीं दिया जाएगा, उसे अनारक्षित श्रेणी में घोषित कर दिया जाएगा। जैसे कि यहाँ पे अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जनजाति है, अन्य पिछड़ा वर्ग है और सामान्य वर्ग यानी ई डब्ल्यू एस कैटेगरी भी रखा गया है। तो यदि आप इनमें जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उस पर इस प्रकार से टिक कर दें, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्षैतिज आरक्षण में है, भूतपूर्व सैनिक में यदि आप आते हैं तो टिक कर दें। उसके बाद स्वतंत्रता संग्राम सेनानी आश्रित उत्तराखंड के अनाथ बच्चे, इनमें से आप जिस भी कैटेगरी में आते हैं दोस्तों तो ज़रूर टिक करें, तभी आपको इसका फ़ायदा मिलने वाला है। उसके बाद यहाँ पे कुछ घोषणाएं करी गई हैं कि जो आपने ऊपर जानकारी दी है क्या ये सभी जानकारी सही है, ये सारे आपको यहाँ पे घोषणाएं करनी है, ये आप पढ़ लीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे अभ्यर्थी के हस्ताक्षर, देखिए अभ्यर्थी के हस्ताक्षर यहाँ पे आपको हस्ताक्षर कर लेने हैं, आपके जो भी हस्ताक्षर होते हैं यहाँ पर कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे हस्ताक्षर के बाद अपना नाम यहाँ पर लिख दीजिएगा, जैसे कि रोहित भर रहा तो रोहित यहाँ पे हम लिख देंगे, ठीक है, रोहित सिंह। उसके बाद अभ्यर्थी के पिता का नाम, जैसे कि राम सिंह, तो, तो राम सिंह यहाँ पर हम मेंशन कर देंगे। कब आप भर रहे हैं, स्थान का नाम, किस स्थान से भर रहे हैं उस स्थान का नाम यहाँ पर लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर दिनांक जिस दिन से आप इसको भर रहे हैं वो यहाँ पर दिनांक आप मेंशन कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद पूरा फॉर्म फिल हो गया दोस्तों। आप जानिए कि इसके लिए इस आवेदन पत्र को आप जब भरोगे, भरने के बाद इसे जमा करोगे तो इसमें आपको कौन-कौन से आवश्यक दस्तावेज लगाने हैं। तो यहाँ पे लिखा है आवश्यक संलग्नक। तो देखिए यहाँ पे आवेदन पत्र पर आवेदन की हाल ही में खिंचवाई गई सौ हस्तांतरित पासपोर्ट साइज फ़ोटो। मैंने अभी कहा था कि इसमें आपको क्या लगाना है, फ़ोटो लगाना है और इसमें आपके हस्ताक्षर भी होने चाहिए। जी हाँ दोस्तों, हस्ताक्षर भी आपको करने हैं फ़ोटो के नीचे, ठीक है। फोटोग्राफ चस्का की गई हो तथा इसके अतिरिक्त दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो भर्ती के समय साथ लाना आवश्यक है। जी हाँ दोस्तों, भर्ती के समय मतलब जब आप भर्ती स्थल पर जाओगे उस समय भी आपके पास दो फोटो होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, दो फोटो आपको ले जाने हैं। साथ ही आपको इस आवेदन पत्र में जो लगाने हैं शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र, आयु प्रमाण पत्र और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ी जाति और स्वतंत्रता सेनानी के आश्रित भूतपूर्व सैनिक, उत्तराखंड के अनाथ बच्चे और पर्वतीय निवास, स्थायी निवास और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग संबंधित प्रमाण पत्र सक्षम अधिकारी द्वारा प्रदत्त की स्वप्रमाणित छायाप्रति आपको लगानी है। तो यदि आप इन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे कि कमज़ोर वर्ग से हैं आप आर्थिक रूप से, या फिर S C O B C category से हैं, तो आपके पास प्रमाण पत्र होना चाहिए सक्षम अधिकारी के द्वारा प्रमाणित हो। तीसरा आपको डॉक्यूमेंट आपको लगाना है वो है चरित्र प्रमाण पत्र एवं सरकारी विभाग में कार्यरत होने की दिशा में अनापत्ति प्रमाण पत्र। तो यहाँ पे चरित्र प्रमाण पत्र भी आपको संलग्नक के तौर पर लगाना है आवेदन पत्र में। इस तरह से आपको ये भर लेना है और इसे डाक द्वारा सेंड कर देना है। एड्रेस मैं बता चुका हूँ पहले से ही। तो इस तरह से यहाँ पे ये आपको फॉर्म फिलअप करना है। उसके बाद ये यहाँ पे प्रवेश पत्र आपको दिया जाएगा विभाग की तरफ से, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना। उसके बाद यहाँ पे ये इस तरह से आपको प्रवेश पत्र दिया जाएगा जब आप भर्ती स्थल पर पहुँचोगे। तो इस तरह से आप फिल कर सकते हैं इस फॉर्म को और डाक द्वारा इसे सेंड कर सकते हो।